अपने बैंड पाइटियों को तो देखाई होगा और बैंड बजाने वालों को भी बैंड बाजे के धुन पर किसी बैराप में जूमे नाचे भी होंगे कभी मन्द से तो कभी दोस्त रिस्तेदारों के इसरार पर आम तोर परलाफ वक्सर भी बैंड एक ही तरह के होते हैं एक ही तरह के गाने और एक ही तरह की परफार्मेंस लेकिन हम जिस बैंड पाइटि को आपको दिखा रहे हैं वो औरों से अलग है डेर स्कोट भले ही हर बैंड वालों की तरह ही है लेकिन इनकी परफार्मेंस और अंदाज दूसरी बैंड पायटियों से काफी अलग है जरा इनकी परफार्मेंस देखिए यह बैंड पायटी जहारखंड की है और यही इनकी खासियत भी है दरसल जहारखंड का होने के चलते इनके बैंड पर जहारखंड के आदिवासी लोक निर्तियों का भी प्रभाव है इस बैंड में शामिल सभी कलाकार जहारखंड के आदिवासी इलाकों से ही आते हैं और अपने लोग परमप्राय के निर्तियों को अच्छे से जानते हैं। इन्होंने अपने बैंड में अपने लोग निर्तियों का समवेश कर बैंड की दुनिया में एक नया प्रियोग किया है। और ये प्रियोग काम्याब भी है। अंग्रेजी बैंड में भारतिय संगीत तो पहले से शामिल था लेकिन इसमें जारखंड के अधिवासी संगीत का समवेश फ्यूजन मुजिक का एक अलग ही चटक रंग पैदा करता है जनजातिय लोकसंगीत और लोकनित्यों की एक खासियत उनका मन को तरंगित करना है जनजातिय लोकसंगीत जब कानों के राष्टे दिल में उतरते हैं तो पैर खुद बेखुद थिरकने लगते हैं इस बैंड की भी यही खासियत है जब यह जूमकर अपनी پरफार्मस देते हैं तो आपके भी पैर खुद बेखुद थिरकने लगते हैं बात बेबात पर इनकी परफार्मस का अलग से भी एक वीडियो डाला गया है आप उसे भी देख सकते हैं यहाँ इनकी परफार्मस की एक छोटी सी जलक देखिए झाल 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 झाल